प्रदेश में 15 साल बाद सत्ता में आई कांग्रेस सरकार का पहला पूर्ण बजट वित्त मंत्री तरुण भनोट ने विधानसभा में पेश किया है, जहां मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री तरुण भनोट ने वित्त वर्ष 2019-20 के लिए बजट पेश करते हुए कहा कि विरासत में मिली खराब वित्तीय स्थिति के बावजूद मात्र छह माह पुरानी सरकार ने राज्य को पटरी पर लाने के लिए कदम उठाए हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा सरकार ने 17 दिसंबर 2018 को शपथ ली और इसके बाद लोकसभा चुनाव के लिए वर्ष 2010 2019 के शुरुआती महीनों में आदर्श आचार संहिता भी लागू रही, लेकिन इसके बावजूद सरकार ने अपने वचनों को निभाना शुरू किया और सरकार ने राजस्व जुटाने के लिए भी आवश्यक प्रबंध किए हैं।